नमस्कार दोस्तों, सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से इंडियन ओशन रीजन में एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट हुआ है, क्योंकि पाकिस्तान को मिला है चाइना का सबसे बड़ा stealth warship. यहां पर आप देख सकते हो, with an eye on Indian Ocean China delivers largest most advanced warship to Pakistan. तो इसी को हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली ये वॉरशिप है क्या, क्योंकि अक्सर आपने फ्रिगेट्स के बारे में सुना होगा, डिस्ट्रॉयर्स के बारे में सुना होगा। तो ये जो शिप है ये है आपका फ्रिगेट। तो इसके अंदर खास बात क्या है, भारत के पर्सपेक्टिव से, इंडियन ओशन के पर्सपेक्टिव से ये इतना महत्वपूर्ण क्यों है, वो सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर StudyIQ dot com visit करिए, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। जैसा कि मैं आपको बताया कि चाइना ने डिलीवर किया है, ध्यान रखिएगा ये विश्व का सबसे लार्जेस्ट नहीं है, ये चाइना का जो सबसे एडवांस्ड वॉरशिप है। अब वॉरशिप की जब हम बात करते हैं तो यहां पर आपको समझना है कि जो फ्रिगेट होता है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फ्रिगेट क्या है बेसिकली, जैसा कि आप देख सकते हो इस तरह के जो एयरक्राफ्ट कैरियर्स होते हैं उसको एक प्रकार से प्रोटेक्शन देता है। सिर्फ यही नहीं, कभी भी वॉर हुआ, कुछ भी हुआ तो इसके अंदर कई सारे एडवांस टेक्नोलॉजीज वगैरह लगे रहते हैं, मिसाइल सिस्टम लगा रहता है, रडार सिस्टम लगा रहता है, जिसकी वजह से वॉर के समय ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो ये फ्रिगेट हो गया। और इससे भी बड़ा होता है जिसको हम कहते हैं डिस्ट्रॉयर। डिस्ट्रॉयर अगर आप देखोगे तो वो बहुत कम देशों के पास है, जैसे भारत के पास आपको मिलेगा करीब तेरह ही ऐसे देश हैं जिनके पास डिस्ट्रॉयर हैं, लेकिन फ्रिगेट्स ज्यादातर देशों के पास होता है। तो ये जो पर्टिकुलर शिप है ये फ्रिगेट है जो कि पाकिस-, पाकिस्तान को मिला है चाइना की तरफ से। और ये जो पूरा पर्सपेक्टिव है आपको समझना है कि जैसा आप देख सकते हो यहां पर जो इंडियन ओशन रीजन है और इंडियन ओशन में जो नदर्न वाला पार्ट है, नॉर्थ वेस्टर्न वाला पार्ट, ये पूरा अरेबियन सी को हम देखते हैं। और यहां पर आपको पता है कि पाकिस्तान की मैरीटाइम बाउंड्री आपको जुड़ते हुए देखने को मिलेगी। तो डेफिनेट सी बात है कि चाइना का यहां पर प्रेजेंस होना यहां पर नहीं होना चाहिए एक प्रकार से हम कह सकते हैं, लेकिन चाइना ने अपने आप को इस प्रकार से बिल्ड किया है, अलग-अलग अलाइज तैयार करने की कोशिश की है ताकि उसका प्रेजेंस यहां पर बना रहे। और जाहिर सी बात है कि चाइना अगर पाकिस्तान को इतनी बड़ी वॉरशिप दे रहा है तो इसका डायरेक्ट इंपैक्ट भारत के सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से भी देखने को मिलता है। जहां तक इस फ्रिगेट की बात है तो इसको डिजाइन एंड बिल्ड किया गया है by China State Ship Building Corporation Limited, और ये आपका मंडे को ही डिलीवर किया गया पाकिस्तान को इन शंघाई। तो चाइना के अंदर शंघाई जो पोर्ट है वहां पर यह डिलीवर किया गया है। इसके अलावा अगर आप भारत का देखो, अगर हम कंपेयर करें भारत के पास, तो देखिए भारत के पास खुद की क्षमता है इसको बिल्ड करने की। जो फ्रिगेट्स वगैरह होते हैं जैसे शिवालिक क्लास, तलवार क्लास हो गया, तो ये रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी बनाया था जहां पर जो सेवेंथ आपका फ्रिगेट है तलवार क्लास का वो यहां पर दिया गया है। इसके अलावा ब्रह्मपुत्रा क्लास हो गया। तो इस तरह के बहुत सारे फ्रिगेट्स भारत के पास ऑलरेडी मौजूद हैं, लेकिन पाकिस्तान के पास वो कैपेबिलिटी नहीं थी। लेकिन यहां पर मैं बता दूं कि पाकिस्तान और चाइना के बीच में 2017 में एक प्रकार का डील हुआ था कि चार इस तरह के जो फ्रिगेट्स हैं, टाइप 054 इसको बोला जा रहा है, चार इस तरह के फ्रिगेट्स यहां पर डिलीवर करेगा चाइना पाकिस्तान को, जिसमें ये वाला जो फ्रिगेट दिया गया है ये पहला है अभी, और इसका नाम रख दिया गया है PNS Tughril. तो आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है कि रिसेंटली PNS Tughril न्यूज में था, ये क्या है तो ध्यान रखिएगा कि चाइना ने जो फ्रिगेट डिलीवर किया है पाकिस्तान को, इसका नाम है ये। जहां तक अगर हम इस फ्रिगेट की बात करें तो इसके अंदर क्या खास बात है, तो देखिए चाइना की जो मीडिया है उन्होंने बताया है कि ये टेक्नोलॉजी बहुत ही ज्यादा एडवांस्ड वॉरशिप है। ये एक प्रकार का प्लेटफॉर्म है जिसके मदद से जो सर्वेलेंस किया जा सकता है। तो जाहिर सी बात है, मैंने आपको जो मैप यहां पर दिखाया तो यहां पर जो भी सर्वेलेंस वगैरह की कैपेबिलिटी है वो पाकिस्तान के पास बेहतर आ जाएगी। ऑल्दो यहां पर भारत काफी ज्यादा मजबूत है नेवी नवल सिस्टम के मामले में, नवल पावर के मामले में, लेकिन पाकिस्तान धीरे धीरे इस चीज को बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है चाइना की मदद से। इसके अलावा इसके अंदर सरफेस टू एयर मिसाइल्स लगे हुए हैं, सरफेस टू सरफेस मिसाइल लगे हुए हैं, और साथ ही साथ जो state of the art combat management system होता है, इसके अलावा डिफेंस कैपेबिलिटी होती है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम, सब कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ ये भी बताया जाता है कि इसके अंदर कैपेबिलिटी है कि साइमल्टेनियसली कई सारे जो नवल वॉरफेयर मिशन है वो ये कंडक्ट कर सकता है। और जैसा मैंने बताया कि ये चाइना का पहला और मोस्ट एडवांस्ड फ्रिगेट है जो कि चाइना ने पहली बार एक्सपोर्ट किया है। चाइना ने अभी तक किसी भी देश को इतना एडवांस्ड वॉरशिप जो है वो दिया नहीं था, पहली बार ऐसा हो रहा है कि ये दिया जा रहा है। और इसके अंदर एक खास बात यह है कि ये वर्ल्ड क्लास स्टेल्थ कैपेबिलिटी रखता है। स्टेल्थ का मतलब ये होता है कि जो एनिमी का रडार है उससे आप बच जाते हो। आ, मतलब कि रडार सिस्टम तो वर्क करता रहता है कि आसपास यहाँ पर किस तरह के वॉरशिप्स हैं, फाइटर जेट्स हैं, तो अगर आपके पास स्टेल्थ कैपेबिलिटी है तो आप उस रडार सिस्टम से बच जाओगे, एनिमी को पता नहीं चलेगा कि आपका जो शिप है वो वहां पर अप्रोच कर रहा है। तो ये बताया जाता है कि इसकी स्टेल्थ कैपेबिलिटी काफी ज्यादा बेटर है और यहाँ पर डिफेंस कैपेबिलिटी भी है, रडार सिस्टम भी इसके अंदर लगाया गया। आई मीन कि आप समझ रहे होगे कि ये चाइना का सबसे बेहतर वाला वॉरशिप था जो कि यहां पर दिया है। जहां तक पाकिस्तान की बात है तो पाकिस्तान का कहना है इस पूरे मुद्दे को लेकर कि Pakistan Navy की जो कैपेबिलिटी है उसको ये बढ़ाया जाएगा और साथ ही साथ यहां पर जो चैलेंजेस हैं अरेबियन सी के अंदर, मैरीटाइम चैलेंजेस हैं, उन सबको यहां पर मेंटेन करने की कोशिश करेगा। जो बैलेंस ऑफ पावर है एक प्रकार से, और जाहिर सी बात है इशारा भारत की तरफ है कि भारत का जो नवल पावर है वो पाकिस्तान के मुकाबले कहीं ज्यादा बेहतर है, तो वो जो बैलेंस ऑफ पावर है उसको एक प्रकार से डायरेक्टली मेंटेन करने की बात पाकिस्तान कर रहा है। और अगर आप देखोगे ना तो चाइना ने पिछले कुछ वर्षों में यहां पर बहुत सारे वेपन सप्लाई की हैं पाकिस्तान को। In fact Pakistan has emerge as the biggest weapon supplier. यहां पर जो चाइना जो है उसको बड़ी मात्रा में दिया है। जैसे कि फॉर एग्जांपल सिर्फ ये वाला अगर हम फ्रिगेट्स की बात करें, इसके अलावा भी आप देखो जो छोटे फ्रिगेट्स हैं F twenty two P frigates, इसके अलावा सर्वे शिप हो गया, फास्ट अटैक क्राफ्ट हो गया, मिसाइल, हेलीकॉप्टर्स हो गए, इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और साथ ही साथ अभी रिसेंटली एक कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है जहां पर एट हैंगोर क्लास सबमरीन जो है, सबमरीन जो पानी के नीचे रहता है, वो भी यहां पर डिलीवर किया जाएगा। जो यूएवी होते हैं, अनमैन्ड कॉम्बैट एरियल व्हीकल, ये भी चाइना जो है वो पाकिस्तान को देगा। और इसके अलावा आपको ये भी पता होगा कि चाइना और पाकिस्तान के द्वारा एक ज्वाइंटली डेवलप किया गया है फाइटर जेट जिसका नाम है जे एफ सेवनटीन। तो ये भी आपका अपग्रेड किया जा रहा है चाइना के द्वारा। ये सिंगल इंजन और मल्टी रोल फाइटर जेट है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप देखिए तो चाइना पूरे एक प्रकार से इंडियन ओशन रीजन के अंदर अपनी कैपेबिलिटी को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है और उसका डायरेक्ट इंपैक्ट यही है कि वो पाकिस्तान की नवल को ज्यादा स्ट्रांग कर रहा है। जहां तक चाइना की प्रेजेंस की बात करें इंडियन ओशन रीजन के अंदर, तो यहां पर आप इस, इस पर्टिकुलर मैप में काफी अच्छे से देख पाओगे कि जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, यहां से अगर आप शुरुआत करिए, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में जो सबसे पहला बेस जो है जिबौती, यहां पर चाइना ने ऑलरेडी बना रखा है। इसके अलावा जो सीपेक का पूरा प्रोजेक्ट है, यहां पर ग्वादर पोर्ट से लेकर शिनजियांग जो प्रोविंस तक इसको जोड़ता है, तो ग्वादर पोर्ट में भी अपना प्रेजेंस यहां पर उसने बना लिया है। साथ ही साथ श्रीलंका के अंदर जो हम्बनटोटा पोर्ट हो गया, 100 साल के लीज पर लिया गया है। और साथ ही साथ अगर आप इसको कंपेयर करो तो ये स्ट्रिंग ऑफ पर्ल जैसा आपको देखने को मिलेगा। तो इसके लिए भी भारत ने धीरे-धीरे इस चीज को काउंटर करने की शुरुआत की है। जो अलग-अलग ओशन जो आइलैंड नेशंस हैं उनके साथ हम भी अपनी कैपेबिलिटी बढ़ा रहे हैं, लेकिन डेफिनेटली चाइना जो अगर आप देखोगे तो हर तरफ अपना जो प्रेजेंस है, मिलिट्री बेस है, उसको बढ़ा रहा है। और ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, ये काफी हद तक एक्सपेक्टेड था कि चाइना जो है वो फर्दर यहां पर पाकिस्तान को और मजबूत करने की कोशिश करेगा ताकि वो अपना इन्फ्लुएंस जो है वो अरेबियन सी में ओवरऑल इंडियन ओशन रीजन के अंदर बढ़ा सकें, और वही चीज हमें यहां पर देखने को मिली है। इसके अलावा ये 4 नेवल फ्रिगेट्स के अलावा मैंने आपको बताया जो 8 चाइनीज सबमरीन है वो भी यहां पर पाकिस्तान को दिया जाएगा। तो इसको लेकर जो सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव है भारत के लिए, यहां पर कहीं ना कहीं स्ट्रैटेजीज में बदलाव करना होगा, देखना होगा कि हम किस तरह से इन चीजों को काउंटर कर सकते हैं। तो यही था अभी तक के लिए न्यूज। आई होप कि आपको सब कुछ इसके बारे में जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, भारत के अंदर जो हम नेवी डे मनाते हैं, नेवी डे, ठीक है, क्या बता सकते हो कि ये किस पर्टिकुलर ऑपरेशन से रिलेटेड है, कौन सा ऑपरेशन हुआ था जिसकी वजह से हर साल हम नेवी डे मनाते हैं? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.